हे गाइस आज हम पढ़ेंगे air pollution. तो air pollution होता है जब एयर में कोई अनडिज़ायरेबल सब्सटेंस की एडिशन होता है, तब उसे कहते हैं air pollution. अब कुछ पॉइंट्स पढ़ेंगे air pollution से रिलेटेड। सब्सटेंसेस, ऐसे सब्सटेंस जो air pollution करते हैं उन्हें एयर पॉल्यूटेंट्स कहते हैं। अब जो बर्निंग ऑफ फ्यूल एक मेजर कॉज है air pollution करने का। कुछ gases like carbon monoxide, sulphur dioxide, oxide of nitrogen, chlorofluorocarbons, ये कुछ गैसेस हैं जो air pollution करती हैं। अब air pollution allergies, lung diseases, asthma, heart disease और कैंसर कर सकता है। तो ये बहुत ही हजार्डस है air pollution. अब कुछ इफ़ेक्ट्स है air pollution के। जो ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं like carbon dioxide, nitrogen oxide, methane, water vapour, ये जो हीट होती है, जो अर्थ रेडिएट करती है हीट, उसे ट्रैप कर लेती है और अर्थ को गर्म बना देती है। इसे ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। और ये ग्लोबल वार्मिंग धीरे धीरे टेम्परेचर ऑफ अर्थ को इंक्रीज कर देगी और वो, और वो टेम्परेचर पोलर आइस कैप्स को मेल्ट करेगा और आइलैंड्स में फ्लडिंग हो जाएगी। तो जो ओजोन लेयर एक प्रेजेंट होती है, मैंने आपको बताया था, ओजोन लेयर स्ट्रेटोस्फीयर में प्रेजेंट होती है, जो यूवी रेडिएशंस या यानी कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस को एब्जॉर्ब कर लेती है। लेकिन कुछ गैसेस लाइक क्लोरीन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स जब ओजोन के पास जाते हैं वो ओजोन को ऑक्सीजन में कन्वर्ट कर देते हैं। अब third point, acidic rain. Acidic gases होती हैं एसिड रेन में कन्वर्ट हो जाती हैं। कैसे? कुछ gases like sulphur dioxide, nitrogen dioxide, ये वाटर वेपर के साथ मिलके एसिडिक क्लाउड बना देती है और उस एसिडिक क्लाउड में नाम से पता चल रहा है एसिडिक रेन होती है। ये जब अर्थ पे गिरती है तो ये बहुत हार्मफुल होती है क्योंकि ये plants, buildings, aquatic life, soil और ह्यूमन हेल्थ को बहुत ज़्यादा डैमेज देती है। अब हमारा है वे, अब हमने देखा कि air pollution को रिड्यूस करना चाहिए, लेकिन अब कैसे करना चाहिए? चार पॉइंट्स हैं: planting more and more trees, regular checking of vehicles for the emission of harmful gases, recycling plastics, use cleaner fuels like LPG and CNG. अब smoke, smoke plus harmful gases plus condensed water vapour, ये स्मोक बना देता है विंटर्स में। ये हेल्थ हजार्ड के अलावा एयर की विजिबिलिटी भी रिड्यूस करता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और मैं इसे इम्प्रूव कैसे कर सकता हूँ।